बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब Paper Hacker में। मैं Suraj Raj और आज के वीडियो देखने वाले हैं जो भी छात्र BA 2nd year में है और यहाँ हम बात करने वाले हैं एजुकेशन मतलब कि शिक्षा शास्त्र के बारे में। और शिक्षा शास्त्र का इनका सेकंड पेपर है और जिस पेपर का नाम आपका मिल जाएगा आपके सामने है, जिसे कहते हैं शिक्षा में विचार और अभ्यास। मतलब कि कह सकते हैं कि आपको शिक्षा के विषय में आपको एक विचार बताना हुआ। जैसे बहुत सारे शास्त्री उन्होंने अपने विचार बताया और उन्होंने अभ्यास भी बताया, उनके अभ्यास कैसे करना है वो चीजें। तो देखो मैं आपसे बोल रहा हूं, आप BA में हैं तो आप कुछ मत करना, कोई भी क्वेश्चन आता है आप एक बार या दो बार पढ़ लेना। पढ़ने के बाद में वो 50% से 70% तक आराम से याद हो जाता है और आप उसको बना बना के करा सकते हैं। मतलब कोई भी क्वेश्चन को छोड़ के मत आना, एक एक क्वेश्चन को बना, यदि आपको नहीं याद है तो बना बना के लिख देना, लेकिन क्वेश्चन को आप नहीं छोड़ेंगे, ठीक है, क्योंकि आपको अच्छे नंबर से पास होना है। तो मैं बता रहा हूं, क्योंकि क्वेश्चन आप छोड़ दोगे तो एक भी नंबर आपको नहीं मिलने वाला है। लेकिन हाँ, यदि आप उसको बना बना के कर दोगे तो हो सकता है वहां 4 नंबर का वहां 2 नंबर मिल जाए या फिर 1 नंबर मिल जाए, लेकिन मिलेगा जरूर, ये क्लियर है, वो आपका काटेगा नहीं, समझ रहे ना। तो ये तरीका आपको अपनाना होगा। तो यहां देख सकते हैं पहला क्वेश्चन है, क्योंकि आपको 2022 में 85% प्लस लाना है, मतलब कि 85% तो मैं पहले बोल चुका हूं, ये कम क्वेश्चन, कुछ क्वेश्चन छुड़वा रहा हूं मैं यहां से। 85% तो पहले की हमारी वीडियो पड़ी है 3 से 4 महीने पहले की, आप उस वीडियो को देख लेना, 18 से 19 क्वेश्चन होंगे, आप उन क्वेश्चन को पढ़ लेते हो तो 85% प्लस, इनको क्वेश्चन पढ़ लेते हो 80% प्लस, और एग्जाम से पहले जो क्वेश्चन दूंगा उनको पढ़ के चले जाते हो तो कितने मिलेंगे, कितने मिलने वाले बता सकता है कोई? केवल 70% प्लस। अब आप देख सकते हो आप कितने क्वेश्चन लाना चाहते हैं। देखो ध्यान से, पहला क्वेश्चन है शिक्षा क्या है। पहले तो हमें यह पता होना चाहिए कि एजुकेशन होती क्या है, ठीक है। संकुचित अर्थ, विश्लेषणात्मक अर्थ, मतलब ये बोला गया है कि शिक्षा क्या है, इसका अर्थ बताइए अलग अलग तरीके से आपको, जैसे कि संकुचित अर्थ क्या होगा, मतलब इसकी परिभाषा क्या होगी, या फिर विश्लेषणात्मक अर्थ क्या होगा, या इसकी प्रक्रिया क्या होगी। आपको कुछ नहीं करना, ज्यादा फोकस माइंड पर नहीं देना है कि सर ने ये क्या लिख दिया। आपको बस इतना याद करना है कि शिक्षा का, शिक्षा क्या है, शिक्षा की परिभाषा क्या है, बस ये क्या है, ये किस लिए, छोड़ो इस बात को, समझ रहे ना। तो देखो क्वेश्चन करने का तरीका भी यही हो, याद करने का तरीका भी अच्छा होना चाहिए, समझ रहे हैं, तब काम चलेगा। यहां बोला गया है, देखो यहां है निर्देशन, तो सॉरी दर्शन, निर्देशन को बात बात करेंगे, दर्शन निर्देशन नीचे होगा, अब यहां दर्शन की बात करेंगे। दर्शन क्या है उसके विषय क्षेत्र में आपको बताना है। अब देखो दर्शन की परिभाषा, विषय क्षेत्र को मारो गोली।
क्या ये तुम ये पढ़ो कि दर, जो दर्शन है, दर्शन की परिभाषा और शिक्षा और दर्शन एक सिक्के के पहलू है, इस कथन पर व्याख्या करिए। सौ परसेंट पेपर बनने वाला है ये क्वेश्चन, तैयार करो, टिक लगाओ फटाफट अपने बुक नोट्स गैस पेपर जो भी है टिक लगा लो, या फिर आप हमारी सारी प्लेलिस्ट को देखना चाहते हैं तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, या फिर Paper Hacker dot in website पर जाकर ऑप्शनल बाय जो MCQ जिस क्वेश्चन आ रहे हैं उनकी भी पीडीएफ हमने बना के प्ले स्टोर पर डाल रखी है, या फिर हमने एप्लीकेशन पर डाल रखी है। एप्लीकेशन का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप जाइए Paper Hacker डॉट इन पर, Paper Hacker डॉट इन पर जाओगे तो वहां बहुत सब कुछ आपको मिल जाएगी। यहाँ देखो, यहाँ है आदर्शवाद क्या होता है, उसकी विशेषताएं, उनके उद्देश्यों को देखें, आदर्शवाद है क्या, और साथ ही साथ आप देखेंगे प्रकृतिवाद क्या होता है, उनके दार्शनिक दृष्टिकोण, उनकी विशेषता, उनके उद्देश्यों को आप याद करेंगे। और वहीं आपको देखना है, देखो ये है प्रयोजनवाद क्या है, उसके उद्देश्य, उनके सिद्धांतों को आपको देखना है, ठीक है। ये क्वेश्चन आपके सामने आ रहा है। चलो उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ये है यथार्थवाद क्या होता है, यथार्थवाद को याद करेंगे, ठीक है, मोस्ट इंपोर्टेंट है। ये है अरविंद घोष के शिक्षा संबंधी विचार, मतलब अरविंद घोष एक शास्त्री थे, उन्होंने कहा कि ये बताइए, अब अरविंद घोष के द्वारा कुछ शिक्षा के संबंधित विचार दिए गए थे कि भाई शिक्षा के बारे में उन्होंने बताया कि शिक्षा ऐसे करनी चाहिए, ऐसे सही रहेगी, तो वो चीज आपको याद करने होंगे। वहीं आपने कुछ शिक्षा के विचार, तो शैक्षिक विचार को हम कह सकते हैं, कुछ शिक्षा के विचार रविंद्रनाथ टैगोर ने भी दिए थे शिक्षा के विषय में। उन्होंने एक शिक्षा का सिद्धांत भी दिया था रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा, आप वो क्वेश्चन को भी याद करके जाइए। <clears throat> वहीं महात्मा गांधी ने भी एक कुछ विचार दिए, शैक्षिक विचार दिए, मतलब शिक्षा के लिए कुछ विचार दिए कि महात्मा गांधी के द्वारा कुछ विचार थे, भाई पढ़ने लिखने के लिए आपको ये सही रहेगा, ये सही रहेगा, तो महात्मा गांधी द्वारा भी उन विचारों को देख लेना। वही है किंडरगार्टन प्रणाली के सिद्धांतों और शिक्षक विचारों के बारे में, ठीक है, ये भी आप देख लेना किंडरगार्टन। लेकिन आपको ये रविंद्र टैगोर, महात्मा गांधी, ये बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट होते हैं, ठीक है। और यह है आपका मॉन्टेसरी, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसकी पद्धति का सिद्धांत और मूल्यांकन गुण दोषों के बारे में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि मॉन्टेसरी क्या होता है, उनकी पद्धति के बारे में, ठीक है, उसके सिद्धांत के बारे में। वहीं आपसे बोला गया है डाल्टन प्रविधि सिद्धांत का उल्लेख करिए, ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। प्रोजेक्ट या फिर योजना जो होती है वो पद्धति कौन सी होती है, उस योजना का सिद्धांत भी आपको बताना है। ये क्वेश्चन काफी पॉपुलर है और काफी पूछा जाता है। वहीं आपसे बात की जाए, यह है अनुशासन क्या है, अनुशासन होता क्या है, उसकी आप याद करेंगे। और यहाँ बोला गया है प्रगतिवाद और पाठ्यक्रम का वर्णन करना है, ठीक है। तो पाठ्यक्रम क्या होता है, प्रगतिवाद क्या होता है, या प्रगति दर्शन के दोष क्या होते हैं, वो आप देखेंगे, ठीक है। चलो अंतरराष्ट्रीय, यहाँ बोला गया है अंतरराष्ट्रीय विश्वविद्यालय की विशेषता, उनका उद्देश्य। अंतरराष्ट्रीय विश्वविद्यालय जो होते हैं उनकी विशेषताएं क्या होती है? तो विशेषताएं आप जानते हैं, अंतर्राष्ट्रीय जो यूनिवर्सिटी होती है, इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी होती है, उनका कोर्स अलग अलग विदेशों में होता है। इंटरनेशनल का मतलब ये होता है हर जगह का कोर्स एक जैसा होता है और उनकी पढ़ाई एक जैसी होती है, सही है, ये चीज होती है कुछ खासियत। यहाँ बोला गया शिक्षा के क्षेत्र में आपको जो गुरजू भैया थे उनका योगदान क्या रहा है शिक्षा के क्षेत्र में, उनका जीवन और कार्य के बारे में दोनों देख लेना। महात्मा गांधी द्वारा दे, दो चुका हूं पहले, यहां है बेटा बाल, बाल देवो भव। बाल देवो भव क्या होता है? गांधी जी देखो कह रहा है गांधी जी के या गांधी जी की बुनियादी शिक्षा या फिर बेसिक शिक्षा जो होता है उसके बारे में संक्षेप का वर्णन करना, मतलब कि गांधी जी की बुनियादी शिक्षा क्या थी, उस शिक्षा के बारे में आपको एक्सप्लेन करना है, ठीक है। और है स्वामी विवेकानंद के, स्वामी विवेकानंद के यहां बोला गया है कि स्त्री शिक्षा। अब देखो कह रहा है, अब स्वामी विवेका के स्त्री शिक्षा के विचार दिए थे कि स्त्री को कैसी शिक्षा ग्रहण करनी चाहिए, उनके अनुसार शिक्षा का अर्थ क्या था, मतलब शिक्षा की परिभाषा क्या थी स्वामी विवेकानंद के अनुसार, ठीक है। बस यही क्वेश्चन है, बाकी कुछ नहीं है। देखे जाए तो देखो एजुकेशन का थर्ड पेपर आ जाता है, थर्ड पेपर हम थर्ड वीडियो में पब्लिश करेंगे। फर्स्ट पेपर मैं पहले से अपलोड कर रखा हूं, सेकंड पेपर भी हो गया और थर्ड पेपर हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। तो ये थे 2022 में आने वाले क्वेश्चन। आप इन क्वेश्चनों को याद करके 80% प्लस ला सकते हैं और आप अच्छे नंबर से पास हो सकते हैं। कोई भी क्वेश्चन वंचित हो जाता है तो आप उस क्वेश्चन को बना बना के कर दीजिए, लेकिन कोई भी क्वेश्चन छोड़ के नहीं आना है। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस करना, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को शेयर करना है। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए बाय।